हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब आज मैं आप सब को सिखाऊंगी कि कैसे अपनी जीन्स को शोट में कनवर्ट कर सकते हैं तो देखे फ्रेंज मैंने जीन्स ली है और इसे मुझे शोट बनाना है जो मेरी शोट है वो उचे 20 की तयार चाहिए तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जन रखते हुए 22 पे निशान लगा लिया है वो पीछे की तरफ से मैंने कमर के हिस्से वाले को नापते हुए फ्रेंज मैंने यहाँ पे 23 and half लिया है क्यों क्योंकि आप लोग को पता है कि हमारा जो कमर वाला हिस्सा होता है वो हमारे आगे वाले हिस्से से डेडिंच ज़्यादा होता है तो इसलिए मैंने साइड वाले हिस्से से नापते हुए महाँ पे 22 और कमर वाले हिस्से से नापते हुए बीच वाले हिस्से को 23.5 लिया है तो देखी फैंस मैंने इने कट कर लिया और कट करने के बाद अब मैं इसे फोल्ड करूँ इसे बराबर फोल्ड करने के लिए फ्रेंज मैंने तूनों तरफ एक एक इंची से नाप लिया और फिर मैंने इसे बराबर फोल्ड किया है मैंने आपको एक फोल्ड करके दिखाया फ्रेंज आपको दूसरा भी ऐसे एक खुद फोल्ड करना है और fold करने के बाद देखे फिंच जो हमारी stitches है उसी के उपर आपको stitch देने और इधर हमारी दो stitch है तो दोनों के side में आपको या तो दोनों के side दे सकते हैं या एक side पर आपको दे सकते हैं तो देखे फिंच मैंने stitch दे दिया है अब इसके बाद हम इस पर iron करेंगे तो देखे फिर अब हमारी जो सोट है वो डालने के लिए रेडी है थेंक ये और बाई